नमस्कार प्यारे दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं कोठा मार्बल चिप्स की gisai के बारे में। कोटा चिप्स की gisai के लिए सबसे पहले फर्श को झाड़ू से पूरा साफ कर देना चाहिए ताकि रेत के कण वहाँ ना रहे और gisai में कोई प्रॉब्लम ना आए। कोटा चिप्स की gisai के लिए हम डायमंड सेट का इस्तेमाल करते हैं, जो तीन बट्टी का एक सेट आता है, जो आप देख रहे हैं। तीन बट्टी का सेट है और ये मशीन के अंदर लगेगा। एक बट्टी के अंदर एक एक इंच के नौ सेगमेंट होते हैं, लंबी धारी वाले, जो कोठा की बहुत ही बढ़िया तरीके से कटाई करती है। आइए हम इसे फिट करते हैं। सेगमेंट बट्टी फिट करने के बाद हम देखते हैं gisai के लिए अगर आगे हमें थोड़ा लोड लगता है तो पीछे जो जैक सिस्टम बना हुआ है उससे हम इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ताकि मशीन चलाने में आसानी रहे। दोस्तों, कोटा की चिप्स की gisai के बाद में जो मलबा निकलता है, हम उस मलबे को होल या कमरे एक कॉर्नर पर इकट्ठा कर देना चाहिए ताकि अगले दिन सूखने के बाद बाहर फेंक दें। जहाँ जहाँ जॉइंट चिप्स की हमने gisai की है वहाँ पर वाइट सीमेंट का लेप लगाकर अस्तर लगा देना चाहिए और इसे दो या तीन दिन हल्के हल्के छींटे पानी के मारकर उसको पकाना चाहिए। उसके बाद में जो हम gisai करते हैं, पॉलिश बहुत ही बढ़िया आती है कोटा पत्थर के ऊपर। नमस्कार।